हेलो फ्रेंड्स, आपके यूट्यूब चैनल MATHS WIZARD में आपका स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में जो है हम लोग numbersystem चैप्टर से रिलेटेड एक नौ, एक और नए terms non repeating, non terminating और NON REPEATING DECIMAL के बारे में डिस्कस करेंगे और इसको समझेंगे एग्जाम्पल के थ्रू, और एग्जाम्पल के थ्रू भी और इसको डेफ-, इसका डेफिनेशन क्या होता है उसके थ्रू भी इसको समझने का पूरा पूरा कोशिश करेंगे। तो आप इसको अच्छे से समझना चाहते हैं तो इस वीडियो में जो है वो शुरू से लेकर के लास्ट तक बने रहिए। अ, मेरी पूरी ऐसी कोशिश रहेगी मैं आपको पूरे अच्छे तरह से समझा सकूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है, इसका डेफिनेशन है आपका, अ, कि ये है आपका non terminating, non terminating और NON REPEATING DECIMAL इसका है। और इसका लिखा हुआ है कि a decimal expression neither neither be terminating और repeating is known as non terminating और NON REPEATING DECIMAL expression. मतलब कि ऐसा डेसिमल एक्सप्रेशन ना तो आपका टर्मिनेटिंग हो, नहीं वो आपका टर्मिनेटिंग हो और नहीं आपका वो रिपीटिंग हो। तो इस टाइप के डेसिमल रिप्रेजेंटेशन को जो है वो हम लोग क्या बोलते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग NON REPEATING। अब क्वेश्चन ये होता है कि आखिर ये repeating decimal representation, terminating decimal representation क्या होता है और रिपीटिंग डेसिमल, अ, रिप्रेजेंटेशन क्या होता है। तो मैंने इसको बताया था, तो एक बार मैं यहाँ पर अच्छे तरीके से समझने के लिए फिर से आपको मैं बता दे रहा हूँ कि टर्मिनेटिंग डेसिमल क्या होता है और रिपीटिंग डेसिमल क्या होता है। तो यहाँ पर जैसे कि मैंने लिखा, ये क्या है, किसी भी फ्रैक्शन को, किसी भी फ्रैक्शन को जो है वो हम लोग, अ, डेसिमल के फॉर्म में क्या कर सकते हैं, डेसिमल के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ लिखा one by four, one by four लिखा। अब मैं इसको क्या करता हूँ, डेसिमल के फॉर्म में रिप-, मतलब चेंज करता हूँ। तो मैं कैसे करूँगा, सबसे पहले डिवाइज़र में मैं लिखूँगा किसको, डिनोमिनेटर को, ऊपर वाले को नॉमिनेटर कहते हैं, नीचे वाले को डिनोमिनेटर कहते हैं। तो मैंने डिनोमिनेटर को लिखा, उसके बाद जो नॉमिनेटर में वन था उसको मैंने यहाँ पर डिविडेंड, डिविडेंड के प्लेस पर लिखा। अब, अब क्या होना चाहिए, यहाँ पर डिविड तभी आपका डिवीजन लगेगा जब आपका, अ, डिविडेंड जो होगा वो डिवाइजर से क्या होगा, डिवाइजर से आपका बड़ा होगा। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, यहाँ पर जीरो बैठा करके मैंने एक डेसिमल, अ, यहाँ पर, अ, पुट कर दिया। अब मैं डेसिमल जब मैं यहाँ पर पुट किया तो डेसिमल पुट करने के बाद जो है मैं यहाँ पर जो हूँ और क्या कर सकता हूँ, अ, अपने आवश्यकता के अकॉर्डिंग जो है मेरे को जितना ज़रूरत है उसके अकॉर्डिंग मैं यहाँ पर जीरो, अ, पुट कर सकता हूँ, मतलब, अ, लिख सकता हूँ। तो मैंने एक जीरो लिख दिया क्योंकि मेरे को एक ही जीरो का क्या था, ज़रूरी था। अब क्या हो गया, टेन हो गया। टेन जो हो गया आपका क्या हो गया, फोर से आपका बड़ा हो गया। तो अब यहाँ डिवीज़न लग जाएगा, तो क्या हो जाएगा, फोर टू ज़ा एट, और ये एक और ज़ीरो लिखा, क्योंकि मैंने पॉइंट बैठा लिया तो मैं, मेरे को जितना ज़ीरो चाहिए उतना मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, लिख सकता हूँ। तो फोर फाइव जा क्या हो जाएगा आपका ट्वेंटी। तो इस टाइप से क्या हुआ कि इस फ्रैक्शन को मैंने जब डेसिमल के फॉर्म में चेंज किया तो डेसिमल के फॉर्म में चेंज करने के बाद जो है वो क्या किया मैंने यहाँ पर आ, मतलब डेसिमल के फॉर्म में चेंज किया तो एक सर्टेन डिजिट के बाद जो है ये डेसिमल जो है आपका इन कर गया। तो जब भी किसी फ्रैक्शन को डेसिमल एक्सप्रेशन में चेंज किया जाए और एक सर्टेन डिजिट के बाद पूरी प्रोसेस डिवीजन आपका उसका फिनिश हो जाए तो उसको हम लोग टर्मिनेटिंग डेसिमल कहते हैं। ठीक है, तो ये हो गया आपका टर्मिनेटिंग डेसिमल हो गया। अब दूसरा क्वेश्चन अराइज होता है कि इस टाइप से और भी एग्जाम्पल हो सकता है। मैंने टर्मिनेटिंग डेसिमल और रिपीटिंग डेसिमल से रिलेटेड मैंने वीडियो बनाया है, अगर आपने नहीं देखा है तो जाकर के मेरे वीडियो सेक्शन में देख सकते हैं, वहाँ पर मैंने बहुत ही अच्छे से डिटेल में समझाया एग्जाम्पल के थ्रू। अब रिपीटिंग डेसिमल क्या होता है, अब मैं यहाँ लिखता हूँ एक फ्रैक्शन। अब इसी, इस फ्रैक्शन को भी जो है हम लोग क्या कर सकते हैं, डेसिमल के फॉर्म में चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, आ, ये ऊपर वाला आपका नॉमिनेटर हो गया और नीचे वाला आपका जो हो गया क्या हो गया आपका डिनोमिनेटर हो गया। तो डिनोमिनेटर को जो है वो डिवाइजर के प्लेस पर लिखेंगे और जो आपका नॉमिनेटर है उसको क्या करेंगे, डिविडेंड के डिविडेंड के प्लेस पर रखेंगे। अब यहाँ पर डिविडेंड आपका वन है और डिवाइजर थ्री है, तो जब तक आपका डिविडेंड बड़ा नहीं होगा डिवाइजर से तब तक जो है आप डिवाइड नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी मेरे को क्या करना पड़ेगा, डेसिमल बैठाना पड़ेगा। मैंने डेसिमल बैठाया और उसके बाद डेसिमल करने के बाद मैं जो है जितना मेरे को जीरो चाहिए उसके अकॉर्डिंग जो है मतलब आवश्यकता के अनुरूप मैं यहाँ पर जीरो क्या कर सकता हूँ, पुट कर सकता हूँ। तो मैंने एक जीरो ले लिया और अब क्या किया, थ्री थ्री ज़ा नाइन, फिर थ्री थ्री ज़ा नाइन। आप देख सकते हैं कि ये डिवीज़न जो है आपका कभी भी फिनिश नहीं होगा, ये डिवीज़न जो है आपका कंटिन्यू स्टार्टिंग मतलब कभी एंड he नहीं करेगा। इसका मतलब क्या हो रहा है कि ये यहाँ पर जो है वो थ्री आपका रिपीट कर रहा है, तो थ्री आपका रिपीटेड करते रहेगा। तो इस टाइप से आपका जो three zero point three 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 हुआ, इसके ऊपर हम लोग बार लिख देते हैं, मतलब का थ्री आपका जो है रिपीट कर रहा है, इसको हम लोग रिपीटिंग डेसिमल कहते हैं। ठीक है, तो ये हो गया आपका रिपीटिंग डेसिमल, जो कि उसमें एक डिजिट, एक डिजिट, दो डिजिट या सेट ऑफ डिजिट आपका रिपीट करे। तो ये हो गया टर्मिनेट रिपीटिंग डेसिमल। अब यहाँ पर इस आज के टॉपिक में जो है वो टॉपिक है नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग, मतलब कि ऐसा डेसिमल, ऐसा डेसिमल एक्सप्रेशन ना तो आपका टर्मिनेटिंग हो नहीं आपका रिपीटिंग हो। तो जैसे कि मैंने लिख दिया यहाँ पर zero point three zero three zero zero three zero zero three zero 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 four और डॉट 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 मैं कर दिया। तो ये क्या हो गया? ये आपका non terminating non repeating decimal representation का ये जो है आपका क्या हो गया? ये आपका एग्जाम्पल हो गया। कैसे हो गया? पहली बार तो ये आपका टर्मिनेटिंग नहीं हुआ। टर्मिनेटिंग इसलिए नहीं हुआ क्योंकि ये एक सर्टेन डिजिट के बाद आपका एंड नहीं किया। सर्टेन डिजिट के बाद आपका ये एंड नहीं किया। और ये रिपीटिंग डेसिमल इसलिए नहीं हुआ क्योंकि इसमें कोई भी सेट ऑफ डिजिट जो है वो आपका बार बार रिपीट नहीं कर रहा है। यहाँ पर थ्री जीरो हो गया, फिर यहाँ थ्री, उसके बाद डबल जीरो, फिर थ्री और उसके बाद ट्रिपल जीरो, फिर थ्री, इसके बाद फोर जीरो, इस टाइप से आपका इस टाइप से रिपीट कर रहा है। तो ये जो आपका डेसिमल रिप्रेजेंटेशन हुआ ये आपका non terminating non repeating हुआ। और भी आप एग्जाम्पल ले सकते हैं, जैसे कि आपका हो गया एक और एग्जाम्पल से हम लोग समझते हैं, फाइव पॉइंट एट जीरो जीरो, फिर एट जीरो जीरो जीरो, फिर eight zero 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 eight, फिर five zero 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 three dot dot dot. तो ये भी आपका जो है वो ये ना ही आपका रिपीटिंग डेसिमल है। रिपीटिंग डेसिमल इसलिए नहीं है क्योंकि ये तो रिपीट कर रहा है, लेकिन रिपीटिंग डेसिमल उस तब कहते हैं जब उसका एक सेट ऑफ डिजिट रिपीट करे। तो यहाँ पर फाइव जीरो एट है, फिर डबल जीरो हो गया, फिर ट्रिपल जीरो हो गया, फिर फाइव जीरो हो गया, फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं फाइव जीरो के बाद थ्री। तो ये आपका नॉन रिपीटिंग डेसिमल हुआ और साथ ही साथ ये आपका नॉन टर्मिनेटिंग भी हुआ क्योंकि ये इसका सेट ऑफ डिजिट जो है वो एंड नहीं किया। तो इस टाइप से बहुत सारा एग्जाम्पल हम लोग बना करके और non terminating non repeating decimal को जो है हम लोग लिख सकते हैं। तो ये था हमारा आज का topic non terminating non repeating. Video आपको कैसा लगा आप कमेंट करके बता सकते हैं और वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक कर सकते हैं और आपको चैनल से कुछ हेल्प मिला तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए और भी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।